सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और इस बेल आइकन को दबाईए ताकि लेटेस्ट वीडियो की अपडेट्स आप तक पहुन सके सबसे पहले मान लीजे कि एक कोफी का मुल्य है पांच रुपे एक पेन का मुल्य है एक रुपे चथा वीस पेंसेलों का मुल्य है एक रुपे अब आपको करना ये है कि 100 रुपे में 100 वस्तुए या आइटम्स को खरीडना है मान लीजे कि आपको 100 रुपे दे दिये जाए और कहा जाए कि मार्केट से 100 वस्तुए को खरीडना है जिनमें पेन, कॉपी और पैंसिल का होना अनिवाद है तो आप 100 रुपे में कितनी कॉपिया खरीदोगी, कितने पेन खरीदोगी, तथा कितनी पैंसिले खरीदोगी और 100 वस्तोय खरीदना है, जिनने pen, coffee और pencil का हुना अनिवार हैंगा। मात्रा कितनी भी हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। यदि आपको सोचने के लिए और अधित समय चाहिए, तो आप वीडियो को पाउस भी कर सकते हैं। यदि आप हमारे चैनल को पहली पार आए हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, तथा वीडियो को लाइक और कमेंट और शेयर करना ना भूलें। चलिए मैं आपको इसको सोलुशन बता देता हूँ, सबसे पहले हम कोप्या खरीदेंगें। हमिनींश कोप्या खरीदेंगें, जो कि 95 याने 75 रुप के आएगी। हमें एक पैंट खरीदेंगें, जो कि 1 रुप्यक आएगा, तथा हम असी पैंचले खरीदेंगेंं, जो कि 4 रुप्य के आएगी। तो आप पूल वस्तुएा जोड़कर देख लिजई जो की 100 हो जाएंगी, तथा पूल रुपेज आपके जोड़कर देख लिजब जो की 100 यानि 100 हो जाइगे। एक लड़का है जिसके पास एक बेग ये तता बेग में कुछ बोले हैं साथ ही उसका दोस्त है उसके पास भी एक बेग ये तता बेग में कुछ बोले रखी हुए पहला लड़का कहता है दूसरे लड़के से कि यदि तू मुझे एक बॉल दे दे तो हम दोनों के पास बराबर बराबर बॉल हो जाएगी यह बात सुनका दूसर लड़का कहता है पहले वाले लड़के से यदि तू मुझे एक बॉल देजे तो मेरे पास तुझसे डबल बॉल हो जाएगी तो आप बताईए कि इन दोनों के पास कितनी कितनी बॉले हैं बहुत ही ही सवाल है जिसको करने में आपको अहुत मजा आएगा तो चलि मैं आपको सोचने के लिए कुछ समय लेता हूँ चलि मैं आपको इसका थोलूशन बता रेता हूँ पहले दोस्त के पास पांच बोले होगी तैथा दूसरे दोस्त के पास साथ बोले होगी तो दोस्तो यह अभी आपको ए वीडियो अच्छा लगाओ तो प्लीस लाइक कीजिए वीडियो को शेर कीजिए तर्टा चैनल को सस्क्राइब करना मत μ былिये मिलते हैं अगले वीडियो के साथ जय हिन जय भारत